नमस्कार मैं हुआ आयूशी और आप देख रहें सब्रंग समाचार IPL के 13 सीजन का 10वा मैच रॉयल चैनले बैंगलॉर और मुंबे इंडिन्स की बीच आज दुबई में खेला जाएगा इस सीजन में पहली बार टीम इंडिया के सूपर स्टार प्लेयर विराट कोली और रोही शर्मा आमने सामने आएंगे बैंगलॉर के खिलाफ मुंबई का पल्ला हमेशा बारी रहा है और दोनों के बीच हुए 10 मैच में से कोली ने सिर्फ दो बारी मुंबई को हरा पाए है माँच में भी पहले बल्ले वाजी करने वाले टीम दिल्ली ही जीती थी सीजन में मुंबई और बैंगलॉर का ये तीसरा मैच इसके पहले दोनों टीमों ने दो मैच में एक मैच जीता और एक हारा है मुंबई को सीजन के पहले मैच में चेन्नाई ने हराया था वहीं बैंगलोर को पंजाब के हाथो हार का सामना करना पड़ा था आईपेल इतिहास में मुंबई ने सबसे ज़्यादा चार बार यानि 2019, 2017, 2015 और 2013 में खिताब जीता था पिछले बार उन्होंने फाइनल में चेन्नाई को एक रन से हराया था मुंबई ने अब तक पांच बार फाइनल खेला है वहीं बैंगलोर ने अब तक तीन बार फाइनल यानि 2009, 2011 और 2016 में फाइनल खेला है और तीनों बार खिताब नहीं जीता है आईपिल में मुंबई और बैंगलोर के बीच मुंबई टीम का पल्ला हमेशा भारी रहा है दोनों के बीच अब तर 27 मुकाबले खेले गए हैं मुंबई ने 18 और बैंगलोर ने 9 मैच जीते हैं पिछले सीजन में बैंगलॉर्ण ने एक बार भी मुंबई को नहीं हराया था आगे के आईफिल अप्डेट्स के लिए बनेरे सब्रंग के साथ धन्यवाद